क्या हो आरो कल मौस की बंडी के पास आके पहले ऐसा जगड़ा करें उसके बाद फिर भाग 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 भोलके बोले मसला क्या है आया करें में कुभी समझ में नहीं आ रहा लेकिन में कुछ सब समझ में आ रहा ये पहले के जनम का मसला है ये पख़िले के जनम सब बेकार के बाता रहते कुछ भी बेकार के बाता नहीं है मैं कली कली जाके ogली बाबा के पास वाल कुलाया उन्हों तश्तरी में पानी रखके बतायAY अपने पहले के जनम के पुरे मसले अरे याद कर याद कर काजा वो अपन डेली अम्मी के पास या दस रुपे लेके उरस में जाके पूरे जूले जूले थे वो पानी के बंदुखा वो भूक यादे खारे के दुकान पे जाके 5-5 पाज रुपे की पकोलिया खरी थे बस्ती में पूरे बस्ती वालों की नाग मेदम करते रखते थे अरे याद कर याद कर ना वो चोटो भई की दुकान के रसकुले गॉक्तर भई की दुकान के पेपसिया वो फसी भई के दुकान के फटा फटा याद कर ये अपनार जिनम का मचला है तिर को भी यकिन ने आ रहा हूँ याद कर अरे अपनी बूटी माँ अपनी गोश्ट की दुकान पर अपने कापतेवे हाथों से हाज भी गोश्ट काट कर बीच रही है और इंतिजार कर रही है कि मेरे खाज़ा पाशे आएंगे और मेरी गोश्ट की दुकान को समालेगे attitudes अठीक है लेकिन मैं जा रहा हुँ अपनी मा के पास उसका कारोबार समान ले क्या तो भी गुर गुर के देख रहा भई खुली जमीन देख के ख़बजा करने का है क्या जांग गई है मेर को इसा दिकरा में ये बस्ती में पहले भी कभी आयवा हूँ पागल हो गया क्या विजे मेरी में पैदा हुआ से तू और भुल गया बचपने से अपन बोराबंडे में रहके बड़े वे सोय मेरे को तो ये जबीलीज गाड़ पर दिकरी नहीं जांग गया वो सामने के चौरस से पर एक सरकारी बोरिंग होआ करता था जहां पर लोगा लाइन लगा के घड़ों से पानी भरते थे बड़ेगा यहां जुम्मेराद को जुम्मेराद को तरकारी की मंडी लगती क्या आँ अस्ताद यहां पुरानी मंडी लगती चले के पास एक गरीब भुड़ी का बेटा अपने हमा का खर्जा वसूल करने आया है